Hello friends, welcome to the channel Solution. आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Quantitative microscopy का पार्ट टू, जिसमें हम आपको Camera lucida और micrometer के बारे में बताएंगे। और Quantitative microscopy पार्ट वन में हमने आपको बताया था लीफ कांस्टेंट और Lycopodium Spore Method के बारे में डिटेल में। लीफ कांस्टेंट में हमने स्टोमेटल नंबर क्या होता है, stomatal index, vein eyelet number, vein termination number, palisade ratio, इसके बारे में डिटेल में बताया था। तो उस वीडियो का लिंक आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। तो आइए सबसे पहले जानते हैं Camera lucida क्या होता है। Camera lucida एक ऐसा डिवाइस है जिसकी मदद से हम कोई भी microscopic object, microscopic object means ऐसे ऑब्जेक्ट जिसको हम microscope के थ्रू ऑब्जर्व कर रहे हैं, जैसे कि प्लांट्स के कोई टिश्यू है या स्टोमेटा या वेन आइलेट्स को ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो उसके स्ट्रक्चर को हम ट्रेस कर सकते हैं, means as it is draw कर सकते हैं on the paper by using camera lucida. इसलिए हमने यहाँ पे लिखा हुआ है it is an optical device which is used for tracing a magnified image, क्योंकि हम microscope के थ्रू ऑब्जर्व कर रहे हैं, जैसे मीन्स कंपाउंड microscope के थ्रू ऑब्जर्व करते हैं तो कोई भी हमको ऑब्जेक्ट जो है वो मैग्नीफाई होके दिखेगा। तो जो magnified इमेज जो हमको ऑब्जर्व हो रहा है थ्रू द microscope, तो उसको हम ट्रेस कर सकते हैं, उसको स्ट्रक्चर को ड्रॉ कर सकते हैं as it is on the paper by using camera lucida. इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे हमने पॉइंट लिखा है, मीन्स सिंपल कह सकते हैं drawing diagram of the microscopic structure. Microscope में जो भी हम स्ट्रक्चर देख रहे हैं, प्लांट्स के टिश्यूज देख रहे हैं, तो उसके डायग्राम को हम ट्रेस कर सकते हैं Camera lucida की मदद से। तो बेसिकली होता क्या है, किस तरीके से हम ट्रेस कर सकते हैं माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट के स्ट्रक्चर को, तो Camera lucida क्या करता है, perform an optical superimposition of the object being viewed under the microscope and drawing paper. Means क्या किया जाता है, हम Camera lucida को कंपाउंड microscope में जब अटैच किया जाता है और कंपाउंड microscope के स्टेज में हम स्लाइड को रखते हैं, स्लाइड जिसमें हमने जो सेक्शन है जिसको हमको ऑब्जर्व करना है उसको रखा जाता है, और कंपाउंड microscope के साइड में हम नीचे क्या रखते हैं, एक पेपर रख दिया जाता है, जैसे कि ड्राइंग शीट हम रख देते हैं, कॉमनली ब्लैक कलर का हम यूज़ करते हैं। और उसके बाद कंपाउंड microscope, Camera lucida और ड्राइंग शीट को इस तरीके से एडजस्ट करते हैं कि जब हम Camera lucida के थ्रू जब उस ऑब्जेक्ट को ऑब्जर्व करते हैं तो हमको ऑब्जेक्ट तो दिखेगा ही, इसके अलावा हमको ड्राइंग शीट भी ऑब्जर्व होगा थ्रू द microscope, और हम ड्रॉ करने के लिए जो हमने पेंसिल रखा हुआ है उस वो पेंसिल टिप भी हमको ऑब्जर्व होगा थ्रू द microscope. तो पेंसिल टिप ऑब्जर्व होने से क्या होगा, पेंसिल टिप ऑब्जर्व होने से जो भी हमको टिश्यू अरेंजमेंट दिख रहा है, जो स्ट्रक्चर दिख रहा है, उसके आउटलाइन को हम ईजिली जो है ड्राइंग पेपर पे उसको ड्रॉ कर सकते हैं, क्योंकि हमको पेंसिल टिप भी दिख रहा है हमको जब हम Camera lucida के थ्रू जब eyepiece से उस ऑब्जेक्ट को ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो इस तरीके से हम ट्रेस करते हैं जो भी हम ऑब्जर्व कर रहे हैं through the microscope by using camera lucida. तो इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है सुपर इम्पोजिशन, मीन्स सुपर इम्पोज हो रहा है ड्राइंग शीट भी, जो माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट है वो भी, और जो हमने पेंसिल का जो टिप है ताकि हम उसलिए ईजिली उसके आउटलाइन को ड्रॉ कर सके, वो तीनों चीज़ें हमको जो है microscope के थ्रू ऑब्जर्व होता है जब हम उसको Camera lucida से देखते हैं। तो ये हो गया Camera lucida. और उसके बाद नेक्स्ट जो कॉमनली यूज्ड Camera lucida है वो दो तरीके का होता है, एब मॉडल और स्विफ्ट एविस मॉडल। तो Camera lucida किस प्रिंसिपल पे काम करता है तो उसको आगे हम पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के थ्रू उसको और एक्सप्लेन करेंगे डिटेल में। तो दो तरीके का जो Camera lucida होता है, तो सबसे पहला है एब मॉडल। तो इसको हम मिरर टाइप Camera lucida भी बोलते हैं। इसके साइड आर्म में मिरर होता है जो कि वर्टिकली पोजीशन में सपोर्टेड होता है। और उसके बाद नेक्स्ट सेकंड टाइप जो होता है जो कॉमनली यूज़ किया जाता है वो है स्विफ्ट एविस मॉडल, जो कि प्रिज्म टाइप Camera lucida होता है। प्रिज्म टाइप क्यों? क्योंकि इसमें क्या होता है, स्मॉल राइट एंगल्ड प्रिज्म होता है जिसको हम फिट करते हैं ओवर द माइक्रोस्कोपिक eyepiece में उसको फिट किया जाता है। तो ये दो कॉमनली यूज्ड Camera lucida होते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये एब टाइप Camera lucida है और आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें ये, ये मिरर लगा हुआ है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे हम eyepiece, जो कंपाउंड microscope का जो eyepiece होता है वो यहाँ पे हम अटैच करते हैं इस तरीके से, और ये जो आप देख रहे हैं इसके थ्रू जो है ऑब्जर्व किया जाता है microscope में। और सेकंड मॉडल जो है आप देख रहे हैं ये स्विफ्ट एविस Camera lucida है। तो जैसा हमने आपको बताया था इसमें स्मॉल प्रिज्म होता है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये स्मॉल प्रिज्म लगा हुआ है। और क्या किया जाता है, ये जो आप अटैचमेंट देख रहे हैं यहाँ से हम इस स्क्रू को ढीला करके हम कंपाउंड microscope के eyepiece में उसको फिट करते हैं। इस तरीके से फिट किया जाता है और फिट करने के बाद इसके थ्रू ये जो आप देख रहे हैं इसके थ्रू जो है ऑब्जर्व किया जाता है जो भी ऑब्जेक्ट हमने स्टेज पे रखा हुआ है। तो ये Swift Aves type camera lucida है। Camera lucida को कहाँ यूज़ किया जाता है, Camera lucida का एप्लीकेशन, तो camera lucida it is use for the determination of the leaf constant. Last के पार्ट में हमने आपको बताया था लीफ कांस्टेंट के बारे में। तो when eyelet, when termination number और Stomatal number, stomatal index, palisade ratio, ये सभी के लिए इसको डिटरमाइन करने के लिए Camera Lucida यूज़ किया जाता है। क्यों? क्योंकि इसके लिए हमको क्या करना होता है, जैसे हमने आपको बताया था when islet और वेन टर्मिनेशन के लिए लीफ के सेक्शन को कलराइज करके लीफ के one M M square area में कितने वेन टर्मिनेशन हैं और कितने वेन आइलेट्स हैं उसको डिटरमाइन करने के लिए क्या करना होगा, हम Camera Lucida की मदद से क्या करते हैं, सेक्शन को ऑब्जर्व करते हैं और एज इट इज़ हम ट्रेस करते हैं कितने उसमें वेन आइलेट्स हैं, वेन टर्मिनेशन है। ऐसे ही स्टोमेटल नंबर, स्टोमेटल इंडेक्स निकालने के लिए जैसे हमने एपिडर्मल लेयर लिए और उसके बाद एपिडर्मल लेयर को हम जब स्लाइड में रख के उसको ऑब्जर्व करते हैं थ्रू द microscope, तो क्या होगा हमको, जैसे कि स्टोमेटा दिख रहा है तो स्टोमेटा जैसे यहाँ पे अंदर इस तरीके से स्टोमेटा दिख रहा है और साइड में इस तरीके से एपिडर्मल सेल दिख रहा है। तो जब हम उसको Camera Lucida के थ्रू ऑब्जर्व करते हैं और साइड में जो ड्राइंग शीट रखा हुआ है, तो ये जो पेंसिल का टिप जो हमने ड्राइंग शीट के ऊपर ड्रॉ करने के लिए रखा हुआ है, वो टिप और ड्राइंग शीट वो हमको कहाँ ऑब्जर्व होगा, वो यहाँ पे हमको जब हम Camera Lucida के थ्रू ऑब्जर्व करते हैं तो वो टिप हमको यहाँ पे दिखाई देगा। इस तरीके से सुपर इम्पोज होने की वजह से हम आउटलाइन इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं और ड्राइंग शीट में हम क्या होगा, ड्राइंग शीट में हम ड्रॉ कर सकते हैं, एज ट्रेस कर सकते हैं जो हमको microscope मीन्स Camera Lucida के थ्रू ऑब्जर्व हो रहा है। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं micrometer क्या होता है। Micrometer एक ऐसा स्केल होता है जिससे हम जो भी माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट है, मतलब कि ऐसे ऑब्जेक्ट जिसको हम microscope के थ्रू ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो उसके अगर डायमेंशन को हमको मेज़र करना है, मतलब वो उसका लेंथ कितना है और उसका विड्थ कितना है, उसका डायमीटर कितना है, तो अगर उसको मेज़र करना है तो उसके लिए जो हम स्केल यूज़ करते हैं उसको micrometer कहा जाता है। आप यहाँ पे हमने लिखा हुआ है, uh, it is a scale which is used to measure the microscopic object. In the microscopic study it is used to measure the size of any object. Means जो भी हम microscope के थ्रू ऑब्जर्व कर रहे हैं उसके साइज को हम मेजर कर सकते हैं। माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट की स्टडी के लिए उसके साइज को मेजर करने के लिए micrometer हम यूज़ करते हैं। किस किस के साइज को मेजर करने के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे कि star starch grain, star grains के जो पार्टिकल्स हैं तो उसके साइज़ को मेज़र करने के लिए हम micrometer यूज़ करते हैं। और कैल्शियम ऑक्सलेट क्रिस्टल हम जो ऑब्जर्व करते हैं तो कैल्शियम ऑक्सलेट क्रिस्टल किस तरीके से है उस और उसका साइज़ को हम मेज़र कर सकते हैं बाय यूजिंग micrometer. नेक्स्ट है फाइबर लेंथ। डिफरेंट टाइप्स के जो हम फाइबर्स होते हैं, मीन्स जब हम पाउडर Microscopy करते हैं, मीन्स किसी भी Crude ड्रग के पाउडर फॉर्म को जब हम स्टडी करते हैं थ्रू द microscope, तो उसमें जो फाइबर्स दिखेंगे तो वो फाइबर लेंथ को हम मेज़र कर सकते हैं बाय यूजिंग micrometer.
इसके बाद next other cells and cell content, उसके भी हम डायमेंशंस को हम मेज़र कर सकते हैं यूजिंग micrometer. तो micrometer बेसिकली दो टाइप के होते हैं, stage micrometer and eyepiece micrometer. तो stage micrometer होता क्या है, ये एक ग्लास स्लाइड होता है, लगभग 7.5 सेंटीमीटर लेंथ का होता है और 2.5 सेंटीमीटर विड्थ का होता है। ये जो आप देख रहे हैं ये stage micrometer है। तो जैसा हमने आपको लिखा था it is a glass slide, तो ये ग्लास स्लाइड है और इसका जो लेंथ है लगभग 7.5 सेंटीमीटर और इसका जो विड्थ होता है 2.5 सेंटीमीटर का होता है। और यहाँ पे लिखा हुआ है scale is in the centre of the slide. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो सेंटर में देख रहे हैं इस सेंटर में स्केल होता है। यहाँ आपको अभी नहीं दिखेगा, लेकिन जब उसको microscope के थ्रू जब ऑब्जर्व करेंगे, कंपाउंड microscope के थ्रू, तो आपको इस तरीके से जैसे हमको स्केल में दिखते हैं ना डिविजन्स, वैसे ही हमको डिविजन्स दिखते हैं। तो जैसे यहाँ पे लिखा है स्केल लेंथ जो है इसका वन एम एम का होता है। वन एम एम का यहाँ पे ये स्केल है और यही वन एम एम जो है वो इक्वली डिवाइडेड होते हैं इनटू दी हंड्रेड डिविजन्स। आप यहाँ पे देख सकते हैं one M M which is equally divided into the hundred division. तो एक डिवीजन किसके बराबर होगा, zero point zero one M M, क्योंकि पूरा स्केल लेंथ कितने का है, वन एम एम का है और वन एम एम को हंड्रेड से डिवाइड कर रहे हैं क्योंकि वो हंड्रेड डिवीजन है उसके, तो वन को हम हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो zero point zero one M M. तो मतलब इस जो ये जो वन एम एम है जो हंड्रेड में डिवाइड होता है उसका एक डिवीजन जो है zero point zero one M M का है, मीन्स टेन माइक्रोन का है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है zero point zero one M M means एक डिवीजन जो है इसका zero point zero one M M का है। तो आ, जब हम मिलीमीटर को माइक्रोन में कन्वर्ट करते हैं तो one M M is equals to thousand micrometer, तो zero point zero one M M equals to ten micrometer. तो इस तरीके से ये जो है stage micrometer होता है और इसी stage micrometer की मदद से हम डिफरेंट जो लीफ कांस्टेंट को जब डिटरमाइन किया जाता है तो वन एम एम स्क्वायर का जो हम बॉक्स बनाते हैं तो stage micrometer की मदद से बनाया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है eyepiece micrometer. तो इस eyepiece micrometer को ocular micrometer भी कहा जाता है। और ये क्या होते हैं, ये स्मॉल डिस्क के फॉर्म में होता है with a scale of approximately ten M M. Ten M M मतलब कि एक सेंटीमीटर का इसका टोटल स्केल होता है और जो कि इक्वली डिवाइडेड होता है इनटू मैनी डिवीजन्स, मीन्स बहुत सारे डिवीजन्स में वो 10 एम एम मीन्स एक सेंटीमीटर डिवाइडेड होता है। तो इस eyepiece micrometer से हम क्या करते हैं, जैसे स्टार्च ग्रेन हो गया, मीन्स स्टार्च के पार्टिकल्स के अगर साइज़ देखना है, कैल्शियम ऑक्सलेट क्रिस्टल का साइज़ देखना है, फाइबर का लेंथ मेजर करना है, तो हम eyepiece micrometer के थ्रू कर सकते हैं। तो क्या किया जाता है, eyepiece micrometer से मेजरमेंट करने से पहले eyepiece micrometer को कैलिब्रेट किया जाता है। किसकी मदद से कैलिब्रेट करते हैं हम, stage micrometer. Means stage micrometer के जो डिविजन्स होते हैं वो स्टैंडर्ड होते हैं और इसी की मदद से eyepiece micrometer का जो स्मॉलेस्ट डिवीजन होता है वो कितने के बराबर है, तो उसको कैलिब्रेट किया जाता है stage micrometer से। तो one small division of the ocular micrometer is calibrated with the help of stage micrometer. तो इसी को हमने यहाँ पे लिखा हुआ है कि stage micrometer से हम ocular micrometer को कैलिब्रेट करते हैं। क्यों? क्योंकि stage micrometer का जो वन डिवीजन का जो वैल्यू होता है वो स्टैंडर्ड 0.01 mm माना जाता है। तो इस तरीके से हम stage micrometer और eyepiece micrometer का यूज़ करते हैं। तो eyepiece micrometer किस तरीके से दिखता है, ये जो आप देख रहे हैं ये eyepiece micrometer है। तो जैसा हमने लिखा था it is a small disc of glass, तो आप देख सकते हैं ये स्मॉल डिस्क ऑफ ग्लास है और जिसके यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे स्केल होता है। तो microscope के थ्रू जो ऑब्जर्व करेंगे तो यहाँ पे स्केल दिखेगा। टोटल यहाँ पे ये टेन एम एम का टोटल स्केल होता है जो कि बहुत सारे डिविजन्स में डिवाइडेड होता है और इन्हीं डिविजन्स को, स्मॉलेस्ट डिवीजन को हम कैलिब्रेट करते हैं stage micrometer से before the measurement by the eyepiece micrometer. तो क्या किया जाता है, eyepiece का जो अपर पार्ट होता है उसको हम अनस्क्रू करते हैं, खोलते हैं और उसके बाद इसको उसमें रख दिया जाता है और फिर वापस से उसको स्क्रू को लगा दिया जाता है। अब उस eyepiece को हम जब कंपाउंड microscope में जब उसको अटैच करते हैं और उसके बाद इस eyepiece micrometer के थ्रू जब हम ऑब्जर्व करते हैं कितना डिविजन्स जो है वो ऑब्जेक्ट कवर कर रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग उसके लेंथ, उसके साइज़ को हम मेज़र कर सकते हैं। मीन्स कैलिब्रेट करने के बाद eyepiece micrometer का वन डिवीजन कितने के बराबर है वो पता चल जाएगा। तो जो भी ऑब्जेक्ट है, जैसे पार्टिकल हमको दिख रहा है उसके ऊपर कितने डिविजन्स आ रहे हैं, मान लो कि तीन डिविजन्स आ रहे हैं, तो तीन डिविजन्स आ रहे हैं तो थ्री मल्टीप्लाइड बाय एक डिवीजन का कितना वैल्यू है उसको हम मल्टीप्लाई करते हैं तो उस पर्टिकुलर जो पार्टिकल है या जो भी हम ऑब्जर्व कर रहे हैं उसका साइज़ को हम मेज़र कर सकते हैं। और इस तरीके से भी ocular micrometer आता है जो eyepiece के साथ पहले से ही अटैच होता है। ये जो है टेन एक्स का eyepiece है और ये टेन एक्स के eyepiece के साथ ये परमानेंटली यहाँ पे जो है ocular micrometer यहाँ पे फिक्स है। तो इस तरीके से eyepiece with ocular micrometer भी अवेलेबल होता है, इसको भी यूज़ किया जाता है। तो ये हो गया micrometer के बारे में। तो Camera lucida और micrometer का प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन हम Quantitative microscopy के थर्ड पार्ट में हम आपको बताएंगे।
तो जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया apparatus for making microscopically measurement and drawing to scale means micrometer और Camera lucida के बारे में डिस्कस किया। तो इस नोट्स के लिए आप हमारे Solution Pharmacy ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक अवेलेबल है जिससे आप डायरेक्टली ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए नेक्स्ट और डिटेल में जानते हैं Camera lucida और इसके वर्किंग प्रिंसिपल के बारे में।
तो Camera lucida आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये Swift Ives model camera lucida का डायग्राम है। यहाँ पे ये देख रहे हैं, ये स्विफ्ट इविस मॉडल में यहाँ पे ये जो ओपनिंग देख रहे हैं, ये इसके थ्रू हम ऑब्जर्व करते हैं। थ्रू the eyepiece यहाँ पे हम जो भी हमने स्टेज पे जो स्लाइड रखा हुआ है और ये जो देख रहे हैं ये अटैचमेंट है, यहीं से हम eyepiece में अटैच करते हैं। इस तरीके से आप देख सकते हैं इस अटैचमेंट से हमने यहाँ पे eyepiece में, ये कंपाउंड microscope है तो इसके eyepiece में अटैच किए और उसके बाद इसको इस तरीके से यहाँ पे हम एडजस्ट करते हैं और ये जो ओपनिंग है यहाँ ऑब्जर्व करते हैं जो भी microscope के स्टेज पे हमने जो स्लाइड रखा हुआ है ऑब्जर्व करने के लिए। और ये जो आप देख रहे हैं ये प्रिज्म है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो डायग्राम है इसमें different parts of camera lucida उसको दिखाया गया है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है ये बॉडी ट्यूब है, मतलब कि जो कंपाउंड microscope का जो बॉडी ट्यूब है वो दिखाया गया है। और बॉडी ट्यूब के बाद ये जो ट्यूब होता है ये क्या है, ये eyepiece है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें लेबलिंग किया हुआ है, ये eyepiece है। और यहाँ पे Camera lucida में जो अटैचमेंट रिंग होता है उस अटैचमेंट रिंग को इस तरीके से में अटैच किया जाता है। तो ये आप देख सकते हैं ये क्या है, ये अटैचमेंट रिंग है। और यहाँ पे Camera lucida के इस पार्ट में प्रिज्म होता है और जस्ट एवो यहाँ पे जस्ट हम eyepiece के एवो एडजस्ट करते हैं और यहाँ पे एक छोटा सा होल होता है Camera lucida में, होल फॉर ऑब्जर्विंग इमेज, एक छोटा सा होल होता है जिसके थ्रू हम Camera lucida के थ्रू eyepiece से होते हुए स्टेज पे जो हमने स्लाइड पे जो भी टिश्यू रखा हुआ है ऑब्जर्व करने के लिए उसको हम डायरेक्टली देखते हैं, यहाँ से ऑब्जर्व करते हैं। और जैसा हमने आपको बताया था ऐप टाइप Camera lucida में साइड आर्म में मिरर होता है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये क्या है, ये मिरर है। तो यहाँ पे क्या किया जाता है, यहाँ पे ये तो ये तो पूरा माइ कंपाउंड microscope हो गया और कंपाउंड microscope और हम क्या करते हैं, हम ड्राइंग पेपर रखते हैं। तो जिस तरह ये, ये मान लो कि ये जो है ये ड्राइंग पेपर है और इस ड्राइंग पेपर को यहाँ पे मिरर है, मिरर में इस तरीके से ड्राइंग पेपर पे फोकस करते हैं। तो क्या वर्किंग प्रिंसिपल होता है, ड्राइंग बोर्ड से जो लाइट है वो कहाँ जाता है, वो जो मिरर है मीन्स जो Camera lucida का जो मिरर है एप टाइप Camera lucida को वहाँ पे जाता है, वहाँ पे रिफ्लेक्ट होता है। रिफ्लेक्ट होके कहाँ जाता है, जो प्रिज्म होता है वहाँ से रिफ्लेक्ट होता है और जो ऑब्जर्वर है उसको यहाँ पे दिखाई देता है। इस eyepiece पे हम Camera lucida को अटैच करते हैं और यहाँ पे क्या है, ये कंपाउंड microscope का जो स्टेज है यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है स्लाइड पे और कंडेंसर के थ्रू यहाँ पे लाइट जो है कंडेंसर से होते हुए यहाँ पे जो प्रिज्म में जो रिफ्लेक्ट हुआ है लाइट, camera lucida में जो ओपनिंग होती है उसके थ्रू eyepiece से होते हुए जो स्टेज पे जो ऑब्जेक्ट रखा हुआ है उसको ऑब्जर्व करते हैं। तो इस तरीके से camera lucida के थ्रू लाइट का रिफ्लेक्शन होने से क्या ऑब्जर्व होगा हमको, साइड में जो सेक्शन रखा हुआ है उसमें जो टिश्यूज़ हैं वो हमको ऑब्जर्व हो रहे हैं और साथ ही साथ हमको यहाँ पे कंपाउंड microscope के साइड में जो हमने ड्राइंग शीट रखा हुआ है, ड्राइंग पेपर रखा हुआ है, यूजुअली ब्लैक कलर का हम यूज़ करते हैं, वो भी हमको साथ ही साथ इसमें ऑब्जर्व होगा। यहाँ पे, यहाँ पे, अ, सेक्शन के साथ यहाँ पे ऑब्जर्व होगा, सुपर इम्पोज होगा और साथ ही साथ हम ड्राइंग पेपर पे ड्रॉ करने के लिए जो पेंसिल है वो पेंसिल जो यूज़ कर रहे हैं वो पेंसिल का टिप भी हमको यहाँ पे इस जगह में ऑब्जर्व होता है। तो यहाँ पे तीन चीज़ें सुपर इम्पोज हो रही है। क्या क्या, जो हमने स्लाइड पे जो सेक्शन रखा हुआ है जिसके टिश्यूज़ को, स्ट्रक्चर को ड्रॉ करना है इस ड्राइंग पेपर पे, वो तो दिखेगा ही, मैग्नीफाइड जो इमेज है वो दिखेगा, साथ ही साथ हमको इस पे ड्राइंग शीट भी दिखेगा यहाँ पे, प्लस पेंसिल भी दिखेगा। मीन्स ये तीनों चीज़ें एक साथ सुपर इम्पोज होंगे और हमको इस जगह में यहाँ पे जब ऑब्जर्व करेंगे microscope में तो हमको पेंसिल का टिप दिख रहा है, तो हमको जो भी टिश्यूज़ दिख रहे हैं कि मान लो इस तरीके से हम स्टोमेटा हमको ऑब्जर्व हो रहा है यहाँ पे, तो हम पेंसिल के टिप को इस तरीके से यहाँ पे आउटलाइन करते जाएँगे और यहाँ पे क्योंकि ये पेंसिल टिप यहाँ पे दिख रहा है तो हम इस तरीके से जब इसमें आउटलाइन करते जाएँगे तो यहाँ पे ड्राइंग शीट में उसी तरीके से यहाँ पे ट्रेस होते जाएगा जो भी हम ऑब्जर्व कर रहे हैं स्लाइड पे। तो इस तरीके से सुपर इमेजेस सुपर इम्पोज होने की वजह से ड्राइंग पेपर, पेंसिल प्लस हम ऑब्जेक्ट जो रखा हुआ है स्लाइड पे सुपर इम्पोज होने की वजह से हम एग्जैक्ट जो हमको टिश्यूज़ दिख रहे हैं, जो अरेंजमेंट दिख रहा है, जो भी स्ट्रक्चर दिख रहा है उसको ट्रेस कर सकते हैं ड्राइंग पेपर पे। तो इस तरीके से camera lucida काम करता है। Micrometer के बारे में हमने आपको बताया था, दो तरीके का होता है, stage micrometer, eyepiece micrometer. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये stage micrometer है और stage micrometer में ये जो स्केल लेंथ होता है ये वन एम एम का होता है और ये जो वन एम एम है जैसा हमने आपको बताया था ये हंड्रेड डिविजन्स में डिवाइडेड होता है। तो इस stage micrometer को के स्लाइड को जब हम स्टेज पे रखते हैं और microscope के थ्रू जब उसको ऑब्जर्व करेंगे तो मैग्नीफाइड फॉर्म में इस तरीके से हमको डिफरेंट स्केल्स दिखेंगे। तो क्योंकि एक एम एम जो है वो हंड्रेड डिविजन्स में डिवाइडेड है तो one by hundred equals to zero point zero one M M, मतलब कि यहाँ पे ये जो एक डिवीज़न है, ये जो एक डिवीज़न है, ये एक डिवीज़न जो है zero point zero one M M का है। तो और या तो कह सकते हैं ये टेन micrometer का है क्योंकि one M M equals to thousand micrometer, तो zero point zero one M M equals to ten micrometer. इसी तरीके से ये जो आप देख रहे हैं ये eyepiece micrometer है और ये eyepiece micrometer का यूजुअली जो स्केल लेंथ होता है वो टेन एम एम का होता है और ये जो टेन एम एम है ये जनरली में बहुत सारे डिविजन्स में यहाँ पे ये डिवाइडेड होता है। यहाँ पे देख सकते हैं ज़ीरो टू हंड्रेड यहाँ पे ये डिवाइड है। टेन एम एम जो है वो हंड्रेड डिविजन्स में डिवाइडेड है। इसको उसको मैग्नीफाई करके दिया, दिखाया गया है कि किस तरीके से वो डिवाइडेड होते हैं। और इसी stage micrometer और eyepiece micrometer को यूज़ किया जाता है डिफरेंट Microscopical स्टडी के लिए, Microscopical मेजरमेंट के लिए। जब हम eyepiece micrometer से किसी भी माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट जैसे कि स्टार्च पार्टिकल्स का अगर हमको साइज़ देखना है, उसको मेज़र करना है, फाइबर लेंथ हमको मेज़र करना है, कैल्शियम ऑक्सलेट क्रिस्टल का हमको डायमेंशन मेज़र करना है, या pollen grains, या तो हम क्या क्या करना होता है, सबसे पहले eyepiece micrometer को कैलिब्रेट करना होता है। मतलब कि उसके एक डिवीज़न जो है eyepiece micrometer वो कितने के बराबर हैं, क्योंकि हम डिफरेंट कॉम्बिनेशन के जो लेंस लेते हैं उसके अकॉर्डिंग जो eyepiece की जो डिवीज़न है उसका जो वो वेरी करता है। इसी कारण से one division of eyepiece micrometer को कैलिब्रेट किया जाता है, मीन्स एग्जैक्ट उसका कितना वैल्यू है एक डिवीज़न का निकाला जाता है बाय यूजिंग stage micrometer. तो क्या किया जाता है, eyepiece micrometer जैसा हमने आपको बताया छोटा सा एक स्मॉल डिस्क होता है, तो हम eyepiece micrometer को क्या करते हैं, हम जो हमारा eyepiece होता है कंपाउंड microscope का, इसको अनस्क्रू करते हैं और टॉप में, और उसको फिर eyepiece micrometer को उसमें प्लेस कर दिया जाता है और फिर वापस से उसको स्क्रू कर दिया जाता है और उसको हम कंपाउंड microscope में उस eyepiece को लगाते हैं जिसमें हमने eyepiece micrometer को अटैच कर दिया गया है। और उसके बाद नेक्स्ट हम stage micrometer को हम microscope के स्टेज पे हम रखते हैं और उसके बाद जो है हम मैग्निफिकेशन को एडजस्ट करते हैं। और क्या किया जाता है, eyepiece micrometer का कोई भी एक जो लाइन है या ज़ीरो से हम जैसे स्टार्ट करते हैं उसको stage micrometer के एक लाइन से पहले कोइंसाइड कराते हैं और उसके बाद नेक्स्ट कौन सा लाइन जो है वो सुपर इम्पोज हो रहा है उसको ऑब्जर्व किया जाता है और उसके बाद जो eyepiece का जो डिवीजन है उसको काउंट किया जाता है और stage micrometer के जो डिविजन्स हैं उसको काउंट किया जाता है। मीन्स दो जो लाइन जो कोइंसाइड हुए हैं उन दोनों लाइंस के बीच में कितने डिविजन्स हैं eyepiece micrometer में और stage micrometer में उसको काउंट किया जाता है और stage micrometer के डिवीजन को माइक्रोन में कन्वर्ट करते हैं और उसके बाद कैलिब्रेशन फैक्टर निकाला जाता है eyepiece micrometer का। हमने एग्जांपल के साथ उसको बताया हुआ है। यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हैं, ये जो आप देख रहे हैं ये stage micrometer का है और ये जो देख रहे हैं ज़ीरो वन टू थ्री फोर ये जो है eyepiece micrometer का है। तो दोनों स्केल आपको देख देख सकते हैं यहाँ पे। तो सेवन stage micrometer का जो सेवन है और zero of the eyepiece, ये दोनों को क्या किए हैं, सबसे पहले हम कोइंसाइड कराए हैं। Seven line of the stage micrometer coincide with the zero of the eyepiece. तो सबसे पहले जब हम सेट करते हैं तो eyepiece का जीरो को हम, अ, stage micrometer के स-, अ, कोई भी एक लाइन से उसको कोइंसाइड कराते हैं। तो यहाँ पे एग्जांपल के लिए हमने जो सेवन है उस सेवन को हमने eyepiece micrometer के जीरो से कोइंसाइड कराया। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये eyepiece है और ये स्टेज का डिवीजन है। और if the, the ten of the stage coincide with the seven point seven of the eyepiece. अब क्या किया जाता है, अब नेक्स्ट हम जो लाइन देखते हैं कौन सा stage micrometer का जो लाइन है वो eyepiece micrometer के एग्जैक्ट जो है वो कोइंसाइड है, सीधा लाइन बन रहा है वो देखा जाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये आठ हुआ, ये थोड़ा ये कोइंसाइड नहीं है, थोड़ा सा आगे पीछे है। नाइन भी आप देख सकते हैं, ये नाइन का जो लाइन है और ये टाइम से यहाँ पे थोड़ा सा एग्जैक्ट जो है वो, अ, कोइंसाइड नहीं हो रहा है, सुपर इम्पोज नहीं हो रहा है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं stage micrometer का जो टेन है वो जो है सेवन पॉइंट सेवन जो है seven point seven of eyepiece micrometer से एग्जैक्टली जो है आप देख सकते हैं कोइंसाइड हो रहा है। तो ये जो है तो इसके बीच में सेवन से लेके टेन और ज़ीरो से लेके सेवन पॉइंट सेवन तक कितने डिविजन्स हैं उसको काउंट किया जाता है। तो सेवन से लेके एट तक कितने डिविजन्स हुए stage micrometer में, टेन। तो यहाँ पे कितने हैं टेन और यहाँ पे टेन डिविजन्स और यहाँ पे टेन डिविजन्स, तो कितने हो गए टोटल थर्टी डिविजन्स। तो thirty divisions of stage micrometer. और हमने आपको क्या बताया था, सेवन पॉइंट जो सेवन है उस लाइन से कोइंसाइड कर रहा है। तो जीरो से लेके वन कितने हुए टेन, सेवन तक हुए सेवेंटी और यहाँ पे प्लस प्लस ये जो डिवीजन है वो सेवन है, तो सेवेंटी सेवन डिविजन्स। तो thirty division of stage micrometer equals to seventy seven division of eyepiece micrometer. तो जैसा जो stage micrometer होता है उसका स्टैंडर्ड वैल्यू होती है उसके एक डिवीजन की, हमने आपको बताया था ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन एम एम या टेन micrometer. तो stage micrometer का एक डिवीजन दस micrometer के बराबर होता है, तो thirty division of stage micrometer कितना होगा, थ्री हंड्रेड micrometer. तो जैसा हमने आपको बताया था seventy seven division of eyepiece micrometer is equals to thirty division of stage micrometer, और thirty division of stage micrometer किसके बराबर है, थ्री हंड्रेड micrometer. तो यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, थ्री हंड्रेड micrometer. तो seventy seven division of eyepiece micrometer equals to three hundred micrometer. तो eyepiece micrometer का एक डिवीजन किसके बराबर हुआ, three hundred by seventy seven equals to three point nine micrometer. तो इस तरीके से हम eyepiece micrometer को कैलिब्रेट करते हैं उसके एक डिवीजन को।
Thank you very much for watching this video.